बहुत है नमस्ते हाथ आपको स्टूडेंट्स को काफी तक्लीफ देता है इसका नाम है हिलर्स मॉडल जिसका रेफरेंस आइसी आई ने अपने मॉड्यूल में काली एक जगा पे दिया है एंड उसको प्यार से स्टैंडर्ड डिविएशन का प्रेजंट वैल्यू भी बोलते हैं जो एज एस्टूडेंट कई बार आपको यह कॉंसेट दिखेगा भी नहीं बिकास डाइरिकली क्वेशन और आंसर में एक जगे पर उसका रेफरेंस आई अब आप लोग यह जब वीडियो देख लोगे फिर आप लोगो को कोई टेंशन लेनी की ज़रूत नहीं है बिकास आप लोग को उसके पहले क्या करना है जो नीचे आप लोगो कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है बिकास सारे नोट्स इस कॉंसेट से रिलेटेड वहां पर ही है तो इसमें नोट्स क्या मिलने वाले हैं सर हमारे को आपको नोट्स मिलने वाले हैं अब्रीटिंग फ्रॉम दे मैजिक बुक जी हाँ यह है आपका मैजिक बुक अगर आपके पास अभी नहीं है तो please without fail ले ले लेना it's a very minimal cost बट इसमें काम क्या होगा पताएं क्या सारा का सारा थियोरी कोई चैप्टर से रिलेटेड उससे रिलेटेड जितना भी concepts है net present value decision making, discount rates उससे रिलेटेड example, solution फिर बाब में techniques of risk analysis उससे रिलेटेड जो concept है या formulas है फिर बाब में उससे related question and answers everything is there at one place and that's what you want अब अपन लोग करने वाले हैं आज hillers model तो देखो यह सारे formula भी एक जगे पर ही मैंने डाल दी है magic book में तो यह अपन लोग को मिल जाएगा and उसका जो hillers model है जिसको अपन प्यार से का है standard deviation का present value उसका भी formula यहां पे है बस अब उसको logically कैसे लाना है and कैसे apply करना है is now what we are going to understand in this concept but उसके पहले आप लोग का फर्स है कि आप लोग video को like करेंगे अगर आपको अच्छा लगेगा and definitely share your comments कि आपको और क्या चाहिए so that I can make more videos relating to this also do subscribe and click the bell icon so that जो भी notification आएगा आपके paper 6 के लिए SCPM के लिए वो सब भी आपको helpful होगा and you will get an idea about everything alright guys तो चलो on that note start करते है with our healer's model जो very very important है आ सकते हैं exam में around 8 marks के लिए option में ना छोड़े उससे अचा 15 minute invest करके let's get it done and dust it let's start called as standard deviation का present value वासर क्या नाम बुला वही अपन लोगने cash inflow का present value तो सुना है cash inflow सुनो ना तुम लोगने cash inflow तुम लोगने cash inflow का present value तो सुना है कैसे निकालते है cash inflow का present value तो कितना simple है जो भी cash inflow है उसको one plus discounting factor से किया तो आ गया सर यह first year का है समझो cash inflow सर यह दूसरे year का मिरको मिला मैं कर दूंगा one plus discounting and raise to two तो कोई इभी चीज़ को अगर उसको present value पे लाना है तो उसको discounting factor से multiply कर दे public बराबर है so cash inflow को मेरको अगर present value पे निकालना है तो मैं present value पे लाने के लिए discounting factor से multiply किया एकदम सही अब अगर मैं आपको बुझता हूंँ अब अगर में आपको बुझता हूं कि मझे अगर standard deviation का percent value चाहिए तो ऐसा भी होता है हां होता है ना institute के question में हुआ है so मिरको अगर standard deviation का प्रसेंट value चाहिए तो मिरको अगर variance का percent value चाहिए तो सर आ सकता है क्या well the answer is yes चला जो ====持ंड का percent value का हूं मैं आप लोग को पहले बता देतां हो कि होता है सेम लॉजीक वही रहेगा तो पर एकज सोमीरा है 36 को मिलेको । इसको प्रेसेंद factor raise to 1, say next year गया, say 54, standard deviation ये 1 का, standard deviation ये second का, so 1 plus discounting factor raise to 2, और एक ले लो, sir, 81, standard deviation third year का, upon 1 plus discounting factor raise to, 2, correct, it will be 3, तो FA करते करते, we will get the standard deviation का percent values, इसमें कोई problem, कोई problem नहीं है, अब मेरे को find out करना है, suppose, इसका variance, variance का present value, तो मैं क्या करूंगा, तो देखो, usually ये तो क्या हो जाता है, अपने लोग कहना है, इसे variance बेटा is equal to standard deviation का square, ये चीज़ तो अपन सबको पता ही है, तो अब यहाँ पे मेरा, say for example, standard deviation है, ये, say मेरा ये standard deviation है, upon one plus discounting factor दिया है, कैना इससे इसका square कर देंगे हम, plus, कैना इससे मेरा अगर standard deviation 2 है, जो भी है, upon one plus discounting factor इसका square कर देंगे हम, बराबर है सर, plus, say standard deviation 3 है, बराबर है, इसका one plus discounting factor square, इसका square कर देंगे, अपन ये third year का है, sorry, ये third year का है, इसका square कर देंगे अपन, so, so, variance, calculate करना है मेरेको, तो खाली इसको open करो, इसको open करो, चलो, इसको मैं next page पे भी लिख लेता हूं, so that, अपन common path पे रहें, अब मैं इसको अगर open करता हूं, अब अगर मैं इसको open करता हूं, तो क्या हो जाएगा मता है, standard deviation 1 का square upon, one plus a discounting factor, ध्यान रखना, आप लोग का basics, अगर mathematics का strong है, तो यह 1 है, और यह 2 है, तो यह 1 into 2 हो जाता है, क्या आपको बता है, यह basic, जिया, इसके बाद में आ जाता है, अपन second, इसके उपर, so it will be standard deviation 2 का square upon, one plus discounting factor, अभी बेटा यहाँ पे 2 था, अब यह हो जाएगा, 2 into 2, यह जो 2 है, यह इधर multiply हो जाएगा, and तीसरा वाला, आजाएगा, standard deviation 3 का square, जो भी है, 1 plus discounting factor, यह भी ठीक है, दर raise to 3, again multiply by 2, hey, got it guys, तो जो भी आपका year of discounting factor होगा, multiply by 2 कर देना है, जब मैं variance calculate कर रहा हूँ, जब मैं variance calculate कर रहा हूँ, पस, इसको प्यार से कहते हैं, Hiller's model, अगर आप लोग के पास, में भी optimized है, then in that case, इसमें अपन लोग ने देखो, Hiller's model लिखा भी है, I think question 18 में ही था, हाँ, यह रहा, as per Hiller's model, तो नाम में कोई tension नहीं लेने का है, अपने को तो, समझने से मतलब है, क्या, आपको यह समझ में आया, सर, आ तो गया, बट सर, इसको solve कैसे करना है, मेरे पास एक question है, आपको चीए, तो वो question में करवा देता, अप्टिमाइस है, चलो, फड़ा-फड़ा अपनो उसको समझ लेते हैं, so that we are all on the right track, अब basically, in short, in short, in short, अगर मेरे को Hiller's model calculate के हिसाब से calculate करना है, तो मैं कर सकता हूँ, क्या, कर सकता हूँ, सबसे पहले, variance का, सबसे पहले वैसे भी अपनों variance निकालते हैं, तो अगर मेरे को इदर variance का present value calculate करना है, तो बेटा, मैं कैसे करूँगा, मैं बोलूँगा, क्या, standard deviation, बराबर है, उसका square upon 1 प्लस discounting factor, 1 into 2, ठीक है सर, समझ गे, एकदम समझ गे सर, continuing, standard deviation 2 का square upon 1 प्लस discounting factor, बट इस बार, 2 into 2, समझ गे, आप लो, कौन सा वाला 2 आ रहे हैं आपे, plus, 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 standard deviation 3 का, उसका square upon 1 plus discounting factor, प्राबर है, third year है, into 2, hey, gotcha everybody, 4 वार, तो 4 into 2, अब अगर मेरे को, मेरे को कोई बोलता है कि, चलो, standard deviation का present value, निकालो, so what will it be, यह जो मैंने calculate किया है, तो standard deviation का present value, यह जो उपर मैंने calculate किया है, उसी का तो square root बनेगा मेरा standard deviation, यार, so, यहाँ पर मेरा आ जाएगा, standard deviation 1 का square, बस एक last permission आप लोग से मांग रहा हूँ, इधर standard deviation 1 के square के जगे पर मैं लिख सकता हूँ, variance of 1 upon 1 plus discounting factor 1 into 2, plus variance of 2, जाई, standard deviation of 2 का square, मतलब variance of 2 ही हुआ ना यार, public, 1 plus discounting factor 2 into 2, plus variance of 3 upon 1 plus discounting factor 3 into 2, 3 into 2, या जाएगा 3 into 2, है, सब्सक्राइगा, so, यह देखो इधर, यह भी काम आ गया, और यह भी हो गया, this is my final, final answer for the Hiller's model, तो कभी आपको भूल छे कोई, के standard deviation का present value निकालो, आप क्या करोगे, first का variance upon 1 plus discounting factor, raised to 1 into 2, दूसरे का variance, तीसरे का variance, and that's how you will calculate, आ जाओ, एक question के उपर, जो optimized में है, आपको मिल जाएगा आपका, I think आपके module में भी आपको देखना है, आप लोग देख सकते हूं, question 5 of your module, standard deviation of the present value, यह same question, अब मैं open कर रहा हूं, मेरे optimized में बिड़ा, मैं open कर रहा हूं, मेरे optimized में, यह रहा, यह रहा, यह रहा वो question, typical question है, बस इसमें वो लोग ने बुला है, calculate the standard deviation of the present value, ध्यान रखने का, standard deviation of present value, कभी भी standard deviation is always derived from the, correct, variance, so अपने को, जब बोलेगा कोई, कि बैस standard deviation of present value, calculate करो, तो अपने को क्या करने का, root ले लेने का, फिर अपनों क्या करते हैं, variance करते हैं, पहले का variance, but, बस divide by one plus discounting factor, one into two, sir, फिर क्या करेंगे, sir, add करेंगे, क्या add करेंगे, sir, variance, दूसरे का, अपन, sir, one plus discounting factor, sir, two into two, बस, तो in shot, अब मेरे को अगर ये, end में क्या है, मेरे को बाबुजी, main क्या है मेरे लिए, standard deviation of present value, define कर रहा है, वो मैं कैसे calculate करूँगा, बेटा, hello, बेटा, वो मैं कैसे calculate करूँगा, मैं पहले variance calculate कर लूँगा, so, देखो, question में मैं पहले variance calculate करूँगा, ये रहा, मेरा, वो question, इसमें, क्या मेरे को variance calculate करने को आता है, दूसरा x minus x bar square into probability यह करते करते कैना इसे यह जो 185.25 है हलो कैना इसे 185.25 यह मेरा variance 1 हो गया यह मेरा इधर 95.25 मेरा variance 2 हो गया 35.25 मेरा variance 3 हो गया तो यहां पर देखो मेरा मेरा concept क्या बलता है variance 1 तो मैंने इधर लिख लिया मेरा variance 1 कितना था 185.25 everybody with your permission guys with your permission 185.25 variance 1 है मेरा उसका root निकाल देखो standard deviation खाली standard deviation होगा तो अब variance तो मेरा 185.25 है उसको मेरे present value पे लेकर आना है जब healers model में use करता हूं तो मैं क्या करता हूं 1 plus discounting factor question का discounting factor देखो क्या है question का discounting factor देखो हो क्या है it is it is 10% so यहां पर आपन लोग क्या कर लेंगे बिटा 1 plus discounting factor मैं ले लूँगा point 1 बढ़ा रहे एंड एंड याद रखना 1 into 2 plus variance of second part बेटा variance of second part क्या है क्या question में दियावा है दियावा है दियावा है अपन लोग ने find out कर लिया है variance of second part 95.25 हम इदर आ जाएंगे सीधा हम लिख लेंगे 95.25 बराबर है divide by बस 1 plus 0.1 2 into 2 4 हो जाएगा और तीसरे वाले में 1.1 raise to 6 हो जाएगा इसका भी मेरे पास है 35.25 वो मैंने ले लिया 35.25 35.25 है समझे गड़ी इसी के साथ होता है मेरा यह पॉइंट भी complete अब आप अब नेक्स पेज करोगे करोगे here it is 185.25 variance पहले का divide by उसको present value पे लियाओ दूसरे का उसको present value पे लियाओ q4 q6 q2 यह मैंने आप लोग को इधर logically समझा दिया है बस अब आपको यह formula याद रखना है and you will be able to solve this question as well तो कहफा लगा या कमेंट चाहिए तुम्हारे likes चाहिए तुम्हारे कि yes अच्छा लग रहा है sir and that is what is the ultimate motivation अब यही same solution आपको module में मिल जाएगा and you will be able to solve it okay so hillers model पुरी तरस से I hope clear हो गया होगा simple है ना standard deviation का square करो है राइन से root में ले लो one into two two into two two into two two into two okay it's time for me to say short short videos with good good concepts के लिए as I told you like the video subscribe रहे कमेंट में शेयर कीजिए कैसा लगा and also आपको next concept कौन सा चाहिए keep smiling thank you वैसे जितने भी chapters हैं ICAI के पंदरा के पंदरा chapters का revision videos मेरे YouTube channel के playlist पर है ठीक है so please उनको देख लेना exam के पहले definitely use for very good marks keep smiling thank you so much work